स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम, welcome to my mathematics channel MK study. तो स्टूडेंट्स आज का जो हमारा टॉपिक है वो 9th Class की मैथ में ऑपरेशन ऑन सेट। तो जैसे कि मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था, तो जैसे कि हमने पिछले लेक्चर में फर्स्ट चैप्टर की फर्स्ट एक्सरसाइज सॉल्व की थी और अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नई वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। तो ये देखते हैं ऑपरेशन ऑन सेट। तो ऑपरेशन ऑन सेट में आज हम पढ़ेंगे union of two Sets, मतलब दो सेट्स की हम union आज पढ़ेंगे। तो दो सेट्स की union में आइए देखते हैं। Let A and B be two sets, मतलब ए और बी क्या है, दो सेट्स है। The union of A and B denoted by A union B, मतलब ए और बी सेट जो होगी उसकी union हम इस तरह से डिनोट करेंगे और पढ़ेंगे A union B is the set that contains those element which are contained in A or B or both. मतलब जब हम, मतलब जो हमारे पास दो सेट्स हो, दो, मतलब जो हमारे पास दो सेट है ए और बी, तो उन दोनों सेट्स में जो एलिमेंट्स कंटेन है, जो उन दोनों सेट्स में एलिमेंट आ रहे हैं, तो उन दोनों सेट्स को एलिमेंट को हम साथ, दोनों सेट्स के एलिमेंट को साथ रखेंगे तो वो हमारी क्या होगी, union होगी। तो एग्जाम्पल में देखिए हमारे पास ए एक सेट है, सेम वे से बी एक सेट है। Then अगर ए और बी की union कराएंगे तो हम इस तरह से डिनोट करेंगे ए union बी, और union की जो सिंबल है वो है यू। तो ये सबसे पहले हम ए सेट के एलिमेंट्स रखेंगे और उसके बाद union के सिंबल और फिर बी सेट के एलिमेंट्स रखेंगे। तो इन दोनों सेट्स के जो एलिमेंट होंगे वो हम साथ रखेंगे तो ये हमारी क्या हो जाएगी, union हो जाएगी। अगर इन दोनों सेट्स में कोई भी एलिमेंट रिपीट हो रहा है, मतलब बार बार एलिमेंट्स आ रहे हैं, तो उसे हम सिर्फ एक बार लिखेंगे। तो आप देखिए ए सेट के जो एलिमेंट्स हैं वो सारे बी सेट में आ रहे हैं, तो इन दोनों सेट्स के जो एलिमेंट दो बार आ रहे हैं पर हमने सिर्फ एक बार लिखा। तो union में सिर्फ क्या कर, तो union में हम क्या करेंगे, सिर्फ जो एलिमेंट बार बार रिपीट हो रहे हैं उसे सिर्फ हम एक बार लिखेंगे और दोनों सेट में जो सारे एलिमेंट्स आ रहे हैं वो सारे एलिमेंट्स हम एक सेट में लिखेंगे और वो हमारी क्या होगी, union होगी। तो स्टूडेंट्स ये थी union. तो students operation on set two sets में नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है intersection of two Sets. तो intersection of two Sets का मतलब क्या है, तो let A and B be two sets. Same way से हमें ए और बी क्या है, दो सेट्स गिवन है। The intersection of set A and B denoted by A intersection B. तो इस तरह से हम डिनोट करते हैं ए intersection बी, मतलब ए और बी जो intersection होगी ए और बी सेट की, तो वो इस तरह से डिनोट करेंगे। जो union की सिंबल है उसे आप उल्टा कर देंगे तो intersection की सिंबल बन जाएगी इस तरह से। ये intersection की सिंबल है और इस तरह से पढ़ेंगे A intersection B is the set that contains those element which are contained in both A or B. मतलब जब हमें दो सेट्स गिवन हो गए intersection में, तो उन दोनों सेट्स में जो कॉमन एलिमेंट्स होंगे, मतलब सेम एलिमेंट्स होंगे दोनों सेट्स में, तो उन दोनों से जो कॉमन एलिमेंट्स होंगे उसे हम एक सेट में रखेंगे तो और वो हमारी क्या होगी, intersection होगी। तो सेम वैसे एग्जाम्पल हमारा यही है। तो आप देखिए ए हमारा एक सेट है, सेम वैसे बी एक सेट है। तो अगर इन दोनों की intersection कराएंगे तो इस तरह से डिनोट करेंगे और सबसे पहले हम ए सेट के एलिमेंट्स रखेंगे और उसके बाद intersection के सिंबल और फिर बी सेट के एलिमेंट्स। अब इन दोनों सेट्स में जो कॉमन एलिमेंट्स आ रहे हैं, मतलब जो दोनों में सेम एलिमेंट्स हो दोनों सेट्स में, तो वो हमारे क्या होगी, intersection होगी और उसे हम एक सेट में रखेंगे। तो आप देखिए ये ए सेट के जो सारे एलिमेंट्स हैं बी सेट में आ रहे हैं, तो ये जो हमारा वन टू फाइव एट क्या है दोनों सेट्स में कॉमन है, सेम है, तो ये हमारे क्या होंगे, intersection होगी। मतलब हम union में क्या करते हैं कि union में हमें जो दो सेट्स गिवन होते हैं ए और बी, उन दोनों सेट्स के जो सारे एलिमेंट्स होते हैं उसे हम एक सेट में रखते हैं और वो हमारी क्या होती है, union होती है। और intersection में हम क्या करते हैं, जो हमें दो सेट्स गिवन होते हैं, अगर उन दोनों सेट्स में जो कोई, अगर उन दोनों सेट्स में जो कॉमन एलिमेंट्स होते हैं, मतलब दोनों में सेम एलिमेंट्स हो दोनों सेट्स में, तो उन एलिमेंट्स को हम साथ में रखेंगे और बाकी के जो एलिमेंट्स होंगे उसे हम छोड़ देंगे। तो सेम वे से आप देखें ए सेट में और बी में जो चार एलिमेंट सेम थे, मीन्स 1 2 5 8, ए में भी था और बी में भी सेम वैसे थे, पर 9 जो था वो ए में बी में था पर ए में नहीं था, इसलिए हमने 9 को छोड़ दिया। अब बाकी जो दोनों चार एलिमेंट्स ये सेम थे ए में और बी में, इसलिए हमने लिखा। तो ये क्या होगी, intersection होगी, मतलब दोनों सेट्स में जो सेम एलिमेंट्स होंगे उसे हम एक सेट में रखेंगे और वो हम क्या होगी, intersection होगी। अगर दोनों सेट्स में कोई भी एलिमेंट सेम नहीं है तो वो किसके बराबर होगा, नल सेट के बराबर होगा। तो स्टूडेंट्स आई होप आपको union और intersection समझ में आई होगी। तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं हम difference किसे कहते हैं और symmetric difference किसे कहते हैं। आइए देखते हैं difference of two Sets. तो difference of two Sets में क्या होता है, बेसिकली union और intersection की तरह हमें इसमें भी दो सेट्स गिवन गिवन होते हैं ए और B. Let A and B be two sets. The difference of set A and B denoted by A difference B. मतलब जो difference होगा वो किस तरह से डिनोट करेंगे, ए और बी का ए difference बी इस तरह से डिनोट करेंगे, मींस ए difference बी इस तरह से। Is the set containing those elements that are in A but not in B. और फिर उसी सेट में उसी एलिमेंट उसी एलिमेंट्स को हम कंटेन करेंगे जो सिर्फ ए में होंगे पर बी में नहीं होने चाहिए। मतलब हमें ए और बी दो सेट्स गिवन होंगे, अगर उन दोनों सेट्स में जो कॉमन एलिमेंट्स है वो कैंसिल हो जाएंगे, बाकी जो ए सेट में एलिमेंट्स बचेंगे वो हमारा क्या आ गया, ए difference बी होगा। तो ये देखते हैं एग्जाम्पल में। एग्जाम्पल में हमें एक सेट गिवन है, सेम से एक सेम तरह से हमें एक बी सेट गिवन है। तो अगर इन दोनों सेट्स में जो सेम एलिमेंट्स होंगे वो कैंसिल हो जाएंगे, बाकी जो ए सेट में एलिमेंट्स बचेंगे ना वो हमारा क्या आएगा, A difference B. Then तो ए difference बी हम इस तरह से डिनोट करेंगे। अब देखिए जो सेम एलिमेंट्स थे वो कैंसिल हो गए, मतलब 2 और 4 ए में भी थे और बी में भी थे, तो टू ए के जो सेट 2 और 4 क्या हो गए, कैंसिल हो गए, बाकी जो ए सेट में एलिमेंट बचे तो ए सेट में कौन से एलिमेंट बचे, 1 3 5, 1 3 5 बचे, तो हमारा क्या हुआ, ये ए difference बी हुआ। तो इसी तरह से हमें ए difference बी निकालते हैं। अगर हमें कहे अगर हमें कहे कि आप बी difference ए निकाले, तो बी difference ए का मतलब क्या है, जो बी दोनों सेट्स में जो कॉमन सेम एलिमेंट्स होंगे वो कैंसिल हो जाएंगे, बाकी जो बी सेट में एलिमेंट बचेंगे वो हमारा क्या आ गया, बी difference ए होगा। तो सेम वे से बी सेट में 2 और 4 बी सेट में भी एलिमेंट्स हैं और 2 और 4 ए में भी हैं, तो 2 और 4 कैंसिल हो जाएंगे, बाकी जो ए सेट में एलिमेंट बचे हैं 6 और 8, तो ये हमारा क्या हुआ, बी difference ए हुआ। तो इसी तरह से हम difference निकालते हैं किसी भी दो सेट्स का, ए difference बी या बी difference ए। तो स्टूडेंट्स ये तो था difference of two Sets. इसी में एक और है symmetric difference हम किसे कहते हैं। तो symmetric difference में सेम तरह से हमें दो सेट्स गिवन होते हैं, let A and B be two sets. The symmetric difference of set A and B denoted by इस तरह से, denoted by A symmetric difference B, मतलब इस तरह से हम डिनोट करते हैं symmetric difference A Difference A symmetric difference B is the set containing those elements which are either in A or in B. मतलब जो हम एलिमेंट्स कंटेन करते हैं दोनों set में जो सेम एलिमेंट हो, होंगे वो कैंसिल हो जाएंगे, बाकी जो ए set में और बी set में एलिमेंट्स बचेंगे ना वो हमारा क्या होगा, symmetric difference होगा। तो एग्जाम्पल में देखिए, ये हमें एक set ए set गिवन है, सेम वैसे हमें बी set गिवन है। तो इन दोनों सेट्स में जो सेम एलिमेंट्स होंगे वो कैंसिल हो जाएंगे, बाकी जो दोनों सेट्स में एलिमेंट बचेंगे ना ए में और बी में, उसे हम एक set में रखेंगे और वो हमारा क्या होगा, symmetric difference होगा। तो आप देखिए दोनों सेट्स में सेम एलिमेंट्स कौन से हैं, वन और थ्री एलिमेंट्स ए में भी है, बी में भी है और ए में भी है, तो ये कैंसिल हो जाएंगे। बाकी ए set में कौन से एलिमेंट बचे, टू फोर सिक्स और फाइव, और बी में कौन से बचे, फाइव सेवन बचे, तो इसे हम एक set में रखेंगे और ये हमारा क्या होगा, symmetric difference होगा। मीन्स टू फोर फाइव सिक्स सेवन, ये हमारा क्या हुआ, symmetric difference हुआ। तो इसी तरह से मतलब दोनों सेट्स में जो सेम एलिमेंट्स होंगे उसे हम छोड़ देंगे, बाकी जो ए set में और बी set में एलिमेंट्स बचेंगे वो हमारा क्या हुआ, symmetric difference होगा। या आप यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल, एक set है जिसमें चार एलिमेंट्स है A B C D, same वैसे बी set है जिसमें एलिमेंट है बी सी डी ई। तो इन दोनों सेट्स में जो सेम एलिमेंट्स होंगे उसे हम छोड़ देंगे, बाकी जो एलिमेंट्स बचेंगे उसे हम रखेंगे, तो वो हमारा क्या होगा, क्या होगा, ए symmetric difference बी। तो इन दोनों में सेम एलिमेंट्स कौन से हैं, बी सी डी और बी सी डी, तो बाकी हमारे एलिमेंट कौन से बचे, ए ए ई। तो ये हमारा क्या हुआ, symmetric difference हुआ। तो इसी में स्टूडेंट्स आप नोट करें, note A symmetric difference B is equal to A union B difference A intersection B. मतलब जो symmetric difference होता है वो इसके इक्वल होता है ए union बी। आप पहले दो सेट्स की union कराएं और फिर दो सेट्स की intersection कराएं, फिर जो दोनों का रिजल्ट है उसे आप difference करा दें तो जो रिजल्ट आएगा वो इसके इक्वल होगा, मींस ए symmetric difference बी होता है। तो स्टूडेंट्स ये था difference of two sets और symmetric difference. तो स्टूडेंट्स आइए देखते हैं हम complement of sets कैसे कहते हैं। operation on two sets में हमारा लास्ट टॉपिक है complement of sets. तो complement of set हम किसे कहते हैं, let U be a universal set and A is the proper subset of U. मतलब हमें एक जो यूनिवर्सल सेट गिवन है और एक और set ए है जो प्रॉपर सबसेट है किसका, यू का, मतलब यूनिवर्सल सेट का ए जो है वो प्रॉपर सबसेट है। The complement of set A denoted by, और जो हम ए set की complement करेंगे उसे इस तरह से डिनोट करेंगे, मींस ए पावर डैश या ए पावर सी, मतलब ए के ऊपर हम छोटी सी डैश देंगे या ए के ऊपर पावर सी देंगे छोटी सी। Is the set containing those elements of U which are not in A. फिर हम उन set के एलिमेंट्स को कंटेन करेंगे जो ए में, यू में होंगे, ए में नहीं होंगे। मतलब ए और यू में जो दोनों सेट्स में सेम एलिमेंट्स होंगे उससे हम छोड़ देंगे, बाकी जो you set में एलिमेंट बचेंगे वो हमारे क्या होगी, ए complement होगी। तो एग्जाम्पल में देखिए हमें एक यूनिवर्सल सेट गिवन है, यूनिवर्सल सेट में दस एलिमेंट्स है, वन से लेकर दस तक, टेन तक।
सेम वैसे union एक और set है यू ए, और ए क्या है, यूनिवर्सल set का यू का प्रॉपर सबसेट है, तो उसमें एलिमेंट है पाँच, मीन्स one three five seven nine elements है। तो निकालेंगे तो किस तरह से निकालेंगे, मीन्स ए complement इस तरह से लिखेंगे और, और वो बराबर होगा किसके, यू माइनस ए के बराबर होगा। मीन्स यूनिवर्सल set से ए set के मेंबर सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो आप सबसे पहले हम यूनिवर्सल set के एलिमेंट्स लिखेंगे, मतलब यू set के एलिमेंट्स लिखेंगे और उसके बाद difference की साइन या माइनस की और फिर ए set के एलिमेंट्स। तो अब इन दोनों सेट्स में जो सेम एलिमेंट्स होंगे उसे हम छोड़ देंगे, बाकी जो यू set में एलिमेंट्स बचेंगे वो हमारा क्या होगा, ए complement होगा। तो one three five seven nine जो एलिमेंट्स ए में यू में थे और ए में दोनों में कैंसिल हो जाएंगे, बाकी जो यू set में एलिमेंट्स कौन से ब-, कौन से बचे हैं यू set में, two four six eight ten. अब ये हमारा क्या होगा, ये हमारा ए complement होगा। तो इस तरह से हम ए complement निकालते हैं। तो स्टूडेंट्स नोट करें कि ए complement होल complement जो बराबर होता है वो किसके बराबर होता है, ए के। मीन्स ए complement और होल complement जो बराबर होता है वो किसके, ए के बराबर होता है। अगर इसे हम प्रूव करें तो पहले हम सबसे पहले ए complement निकालेंगे। तो ए complement हमारी कौन सी निकली है, मीन्स ये निकली है two four six eight ten. अब हमें होल complement निकालना है, means A complement whole complement, तो वो किसके बराबर होगा, means U minus A complement, क्योंकि पहले हमें ए कॉम-, ए complement निकाल के आए हैं तो उसके एलिमेंट डायरेक्ट हमने ये लिख दिए हैं ए complement. अब हम ए complement होल complement करेंगे तो means U minus A complement. तो अगर हम ये एलिमेंट से सब्ट्रैक्ट करें तो वो कौन से एलिमेंट बचेंगे, मीन्स यू के जो एलिमेंट बचे हैं वो सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे, तो मीन्स ये एलिमेंट बचेंगे फाइव सेवन नाइन, और ये एलिमेंट देखिए हमारे ए set के एलिमेंट से, तो इसीलिए जो ए complement होता है वो किसके बराबर, ए complement होल complement जो बराबर होता है वो किसके बराबर होता है, ए set के बराबर होता है। तो स्टूडेंट्स आई होप आपको operation on two Sets के सारे टॉपिक समझ में आए होंगे। तो स्टूडेंट्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई डाउट या क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं।